तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स क्या है। तो अपने को ए मैट्रिक्स दे रखा है और बोला है कि A minus A transpose show करो कि skew-symmetric है, ठीक है। तो, तो बहुत ईजी सवाल है। तो इसके लिए पहले तो अपने को ए क्या है अपना minus one minus three four seven, ठीक है। और अपने को पहले इससे क्या करना है, ए ट्रांसपोज निकाल लेते हैं। तो बताओ ए ट्रांसपोज निकालना तो दुनिया का सबसे आसान काम होता है, क्या हो जाएगा, देखो हो जाएगा माइनस वन, यहाँ आ जाएगा माइनस थ्री और यहाँ आ जाएगा फोर सेवन। तो ये क्या आ गया अपना ए ट्रांसपोज। और अब हमको क्या फाइंड करना है, ए माइनस ए ट्रांसपोज है ना। तो ए माइनस ए ट्रांसपोज करके बताओ क्या हो जाएगा। देखो ये एक मैट्रिक्स है और ये मैट्रिक्स है, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करके कितना हो जाएगा, माइनस वन माइनस वन कितना गया जीरो, और ये कितना हो जाएगा फोर प्लस थ्री हो जाएगा, के लिए माइनस करोगे तो यहाँ सेवन आ जाएगा, है ना। तो और यहाँ कितना हो जाएगा माइनस थ्री माइनस फोर, यहाँ आ जाएगा अपना माइनस सेवन और देखो यहाँ आ गया जीरो, ठीक है। तो ये आ गया अपना ए माइनस ए ट्रांसपोज। तो बताओ ये skew-symmetric है कि नहीं। तो skew-symmetric के लिए अपन क्या फाइंड कर, skew-symmetric का होता है कि अगर मान लो कोई फॉर एग्जांपल बी मैट्रिक्स है वो skew-symmetric है, तो उसका मतलब होता है कि जो अपना बी डैश करोगे तो वो अपना क्या हो जाएगा माइनस बी आना चाहिए। डैश का मतलब ट्रांजिटिव, ठीक है, मतलब ट्रांसपोज सॉरी। तो बी ट्रांसपोज कितना हो जाएगा माइनस बी आना चाहिए। तो चलो इसमें करके देखते हैं, यहाँ क्या हो जाएगा A minus A transpose of transpose करके बताओ कितना आ रहा है। यहाँ आ जाएगा अपना ज़ीरो, यहाँ आ जाएगा माइनस सेवन और यहाँ आ जाएगा अपना सेवन और यहाँ आ जाएगा ज़ीरो, ठीक है। और इसमें से माइनस कॉमन लो तो A minus A transpose of transpose minus, यहाँ आ जाएगा ज़ीरो, यहाँ आ जाएगा इस बार माइनस सेवन, यहाँ आ जाएगा सेवन, यहाँ ज़ीरो, ठीक है। तो बताओ ये किसके बराबर है, ये अपना ए माइनस ए ट्रांसपोज के बराबर, तो अपना A minus A transpose of transpose किसके बराबर आ गया, minus A of A transpose, ठीक है। तो ये कैसी हो गई अपना, हेंस प्रूव हो गया कि अपना कैसी सिमेट्रिक है, ये कैसी मैट्रिक्स है, सॉरी skew-symmetric मैट्रिक्स है ये, ठीक है।